Rajkumari Dubey, जिन्हें लोग Rajkumari के नाम से ज़्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं, वो एक भारतीय पार्श्व गायिका और अभिनेत्री थी। 1930 से 1950 के दशक के दौरान हिंदी सिनेमा में वो काफ़ी सक्रिय थी। Rajkumari ने अपने करियर की शुरुआत महज 11 साल की उम्र में फ़िल्म Radhe Shyam और Zulmi Hans, जो कि 1932 में रिलीज़ हुई थी, इस फ़िल्म में एक बाल कलाकार के रूप में की थी। उसके बाद वो थिएटर से जुड़ गईं, जहाँ उन्होंने अभिनय किया और कई नाटकों में गाना भी गाया। वो अपने समय की शीर्ष गायिकाओं जोहराबाई अंबालावाली, अमरबाई कर्नाटकी और शमशाद बेगम में से एक थीं। उन्होंने 1950 के दशक तक लगभग 100 फ़िल्मों में अपनी आवाज़ दी। तब तक लता मंगेशकर फ़िल्मों में आ चुकी थीं और उनके आने के बाद Rajkumari को काम मिलना लगभग एक तरीके से बंद हो गया। लेकिन वो गाती बहुत खूब थीं। Rajkumari ने कई फ़िल्मों में अभिनय भी किया, जैसे Aankh Ka Tara, Turki Sher, ये दोनों फ़िल्में 1933 में रिलीज़ हुई थीं। उसके अलावा Bhakt Ke Bhagwan और Insaaf Ki Topi में भी वो नज़र आई थीं। उन्होंने कई फ़िल्मों में जकरिया खान, प्रसिद्ध हिंदी अभिनेता अमजद खान के पिता, जिनका स्क्रीन का नाम जयंत था, उनके साथ बतौर लीड अभिनेत्री काम किया। वो भारतीय सिनेमा की पहली पार्श्व गायिका थीं और उन्होंने अपने समय की प्रमुख अभिनेत्रियों शोभना समर्थ और रत्नमाला के लिए अपनी आवाज़ दी। उन्होंने मुकेश के साथ भी कुछ गाने गाए। उन्होंने नूरजहां के साथ भी उन्नीस में रिलीज़ हुई फ़िल्म नौकर में गाना गाया।
है गुले नौ बहार तू, है गुले नौ बहार तू, है गुले नौ बहार तू।
उनकी सबसे प्रसिद्ध फ़िल्म Baawre Nain थी, जो कि 1950 में रिलीज़ हुई थी। इस फ़िल्म में उन्होंने गीता बाली को अपनी आवाज़ दी थी।
मैं खोई तू खोने लगा, मेरे दिल में यूँ यूँ होने लगा।
1950 के बाद Rajkumari Hindi film industry से लगभग गायब हो गई, जब तक संगीतकार नौशाद ने उन्हें Pakeezah के बैकग्राउंड स्कोर के लिए कोरस में गाते हुए नहीं देखा। नौशाद उन्हें कोरस में देखकर बुरी तरीके से हिल गए और उनका दिल लगभग टूट गया, क्योंकि जब नौशाद संगीतकार नहीं बने थे उस वक्त वो Rajkumari को सुना करते थे। उसके बाद उन्होंने Pakeezah में उन्हें पूरा गाना दिया, लेकिन कुछ वजहों से वो गाना फ़िल्म में नहीं रखा गया। लेकिन उस गाने को आप बैकग्राउंड में जरूर सुन सकते हैं। वो गाना कुछ यूँ था, Najriya Ki Mari.
नजरिया की मारी मरी मरी कुइया।
हालाँकि इस गाने से उन्हें उनके करियर में कोई खास फायदा नहीं हुआ।
उनका आखिरी गाना राहुल देव बर्मन के लिए उनकी फ़िल्म किताब, जिसके निर्देशक और गीतकार गुलजार थे, में रिकॉर्ड किया गया। वो गीत कुछ यूँ था, हरी दिन तो बीता, शाम हुई पर रात करा दे। सन 2000 में बेहद गरीबी में Rajkumari इस दुनिया फानी से चुपके से रुखसत हो गईं। भारतीय फ़िल्म इंडस्ट्री में उनके योगदान को हमेशा हमेशा याद रखा जाएगा। उन्होंने जिन फ़िल्मों में काम किया, वो फ़िल्में कुछ इस तरीके से हैं। Bombay Mail 1938, गोरा खाया 1938, नौकर 1943, नीलकमल 1947, Mahal उन्नीस सौ उनचास, बावरे नैन 1950, हलचल उन्नीस सौ इक्यावन, अरमान उन्नीस सौ बावन, Pakeezah 1971 और किताब 1977।